Central Government ने State Government को कहा है कि वो आदेश जारी करें कि जो 75 के करीब जिले हैं जापर कि ये positive cases पाए गए हैं उनमें बाकी सारी services को रोकते वे खाली essential services ही operate करें उसके लिए State Government आदेश जारी करें साथ ही ये भी discussion हुआ है ये भी निर्ने ले गया है कि State Government इस list को अपने assessment के तहट बढ़ा भी सकती है जितनी भी train services हैं including sub-urban rail services वो 31 मार्श तक किले स्थगित की जाती है Metro rail services को भी 31 मार्श तक किले स्थगित किया जाता है Interstate passenger transport उसको भी 30 मार्श तक किले स्थगित किया जाएगा मैं ये आप लोगों को फिर बताना चाहूँगा कि ये सारे measures temporary measures हैं और ये बहुत vital हैं बहुत important हैं कि हम अपना chain of transmission को तोड़ सकें और साथ में ये भी हमें ग्यात होना चाहिए ये भी हमें समझना चाहिए कि जो हमारा जनता कर्फियों हमने आज किया ये उसका एक natural or logical extension भी है इसके साथ ही states को ये भी कहा गया है कि आप जब ये lockdown की स्थिती in particular जिलों में जहां पर ये positive cases आये हैं उस समय में आप जो भी required measures हैं particularly जो हमारे poor और disadvantaged sections के लोग हैं उनको कोई तकलीफ नहों उसके बारे में भी required actions state level पर लिया जाए इसी के तहरे central government ने already labor ministry और ministry of corporate affairs को इस बारे में आदेश जारी करने के लिए भी बोल दिया है एक और मुखे अंश जो आज state secretary, chief secretary के और state health secretary के साथ meeting में आये था वो ये था कि हमने state को कहा है कि वो अपनी capacity to manage positive cases जब भी हो कभी आएं उसको ramp up करने के लिए required action ले और हर state अपनी state में dedicated year mark facilities बनाएं जो कि covid-19 cases को manage करने के लिए तयार हो और उन facilities को immediately ready करें कि कोई भी case आए हम उनको इसको manage कर सके